Hello students, welcome to my new video. इस वीडियो में हम देखने वाले हैं कक्षा दसवीं कक्षा दसवीं यहाँ पर है ना, और विषय है गणित smile three point zero homework solution. दिनांक है छब्बीस अगस्त दो हज़ार इक्कीस। हम इसका यहाँ पर सभी प्रश्नों का उत्तर देखने वाले हैं, साथ में सवाल को किस प्रकार हल कर रहा है हम ये भी समझने वाले हैं। तो आपको समझ तो चलना, क्योंकि देखिए सोल्यूशन तो आपको कहीं से भी मिल आता है, लेकिन आपको समझ में आना चाहिए ताकि आपको ये सवाल जो है बन सके। तो आप यदि इसका लिखित में उत्तर प्राप्त करना चाहते हो, आप लिखित में उत्तर इसका कैसे प्राप्त कर सकते हो ये मैं आपको बीच वीडियो को बीच में बता दूंगा। इसके लिए आपको वीडियो को पूरा देखना पड़ेगा और समझना पड़ेगा। चलिए अब हम वीडियो को बिना किसी देरी के शुरू करते हैं। तो आप वीडियो को समझते हुए देखिएगा और इसका जो लिखित उत्तर है आप उससे भी प्राप्त कर लीजिएगा। तो यहाँ पर देखिए बहुत ही ईजी क्वेश्चन है। देखिए अध्याय दो है बहुपद है ना, टॉपिक है इसका। तो यहाँ पर देखिए बहुत ही इजी क्वेश्चन आपको इजीली समझ में भी आ जाएंगे। तो देखिए यहाँ पर पहले क्वेश्चन आपको दिया गया है कि द्विघात बहुपद का मानक रूप लिखिए। यहाँ पर हमें द्विघात बहुपद का मानक रूप लिखना है। तो देखिए द्विघात बहुपद का मानक रूप क्या होता है, A x square plus B x plus C है ना। देखिए जिस बहुपद की अधिकतम घात कितनी हो, दो हो, उसे हम क्या कहते हैं, द्विघात बहुपद कहते हैं। देखिए यहाँ पर चर में देखिए चर क्या है, एक्स है, एक्स की अधिकतम घात कितनी है, दो है, मतलब कि क्या होगा, द्विघात बहुपद यहाँ पर होगा। इसका देखिए हम इसका एक उदाहरण भी देख लेते हैं। तो देखिए यहाँ पर देखिए एक उदाहरण लिखा हूँ मैंने, x square minus x plus one. यहाँ पर देखिए चर क्या है, चर है एक्स, चर है एक्स और चर की अधिकतम घात कितनी है, चर की अधिकतम घात है दो। तो ये क्या होगा, द्विघात बहुपद यहाँ पर होगा। अब हम देखते हैं प्रश्न क्रमांक दो आपको दिया गया है कि किसी द्विघात बहुपद के कितने शून्यक होते हैं। तो देखिए द्विघात बहुपद के अधिकतम शून्यकों की संख्या कितनी होती है, दो, यानी कि हमें द्विघात बहुपद में x के दो मान यहाँ पर प्राप्त होते हैं। x को हम क्या कह सकते हैं, शून्यक कह सकते हैं। इसे हम आगे हल करके भी देख लेंगे है ना। द्विघात बहुपद में शून्यकों की संख्या कितनी होती है, दो होती है। मतलब कि शून्य क्या कि शून्य हम उसे कहेंगे है ना, शून्य हम ऐसी संख्या कहेंगे जिस संख्या में चर में यदि हम उस संख्या का मान रखिए तो जो बहुपद है उसका मान कितना आ जाए, शून्य के बराबर आ जाए, हम उसे क्या कहेंगे, शून्य कहेंगे। अब देखिए हम बढ़ते हैं यहाँ पर तीसरे क्वेश्चन आपको दिया गया है कि निम्न कथनों में से कौन से सत्य तथा कौन से असत्य है। यहाँ पर आपको सत्य तथा असत्य कथनों की पहचान करना है। तो देखिए पहले क्वेश्चन आपको दिया गया है यहाँ पर कि किसी भी बहुपद के दो शून्यक होते हैं जो समान भी हो सकते हैं। देखिए जो पहला आपको दिया गया है कि बहुपद के दो शून्यक हो सकते हैं है ना, ये कथन तो सत्य है है ना, दो शून्यक होते हैं लेकिन समान हो सकते जरूरी नहीं है, वे समान नहीं होते हैं, असमान होते हैं ना, यानी कि अलग अलग होते हैं। तो ये कथन क्या होगा, ये कथन होगा असत्य। दूसरा में यहाँ पर दिया गया है द्विघात बहुपद का आलेख क्या होता है, परवलयाकार होता है। हाँ ये कथन सत्य है क्योंकि देखिए जो द्विघात बहुपद होता है उसका आलेख कुछ इस प्रकार का होता है, यानी कि वह क्या होता है, परवलयाकार होता है। तो कथन क्या हुआ, सत्य होगा। अब चौथा क्वेश्चन हम यहाँ पर समझेंगे। तो देखिए जो प्रश्न चार में आपको दिया गया है कि उन बहुपदों को लिखिए जिनका शून्य का कोई योग तथा गुणनफल क्रमशः नीचे दिया गया है।
है ना। यहाँ पर देखिए आपको बहुपद बनाना है, बहुपद आपको बनाना है। यहाँ पर देखिए आपको शून्य को योग दिया गया है और गुणनफल आपको दिया गया है। तो देखिए पहले क्वेश्चन नाम आपको देखिए शून्य को योग दिया गया है आपको ऋण एक और गुणनफल आपको दिया गया है एक। इसकी मदद से हम बहुपद ज्ञात करेंगे। तो यहाँ पर देखिए हम इस सवाल को हल करते हैं यहाँ पर, है ना। तो देखिए पहला क्वेश्चन आपको दिया गया है, देखिए शून्यकों का योग, शून्यकों का योग हम इसे लिख सकते हैं अल्फा प्लस बीटा बराबर से कितना दिया गया है ऋण एक, और इसी प्रकार शून्य को का गुणनफल इसे हम क्या लिख सकते हैं अल्फा इंटू बीटा बराबर से कितना दिया गया है आप, आप यहाँ पर देख सकते हैं ऋण एक हमें यहाँ पर दिया गया है। तो इसकी मदद से हम बहुपद ज्ञात करेंगे। तो देखिए बहुपद ज्ञात करने का सूत्र होता है, बहुपद बराबर से होता है क्या, एक्स स्क्वायर माइनस कोष्टक में alpha plus beta into x plus alpha into beta, ये बहुपद ज्ञात करने का सूत्र होता है। तो यहाँ पर हम मान रख देंगे। तो देखिए एक्स स्क्वायर का एक्स स्क्वायर रहेगा माइनस अल्फा प्लस बीटा का मान कितना है ऋण एक है into x plus alpha into beta का मान कितना है ऋण एक है। आगे हम इसे सरल करेंगे तो देखिए एक्स स्क्वायर ऋण और ऋण का गुणा होता है तो क्या आता है धन आता है, एक का गुणा एक्स से तो कितना आएगा यहाँ पर एक्स आ जाएगा, और धन का गुणा होता है ऋण से तो कितना आता है ऋण आता है माइनस वन। तो यही हमें बहुपद प्राप्त होगा। इसे हम क्या कह सकते हैं बहुपद कह सकते हैं। ये आपके पहले क्वेश्चन का यहाँ पर आंसर हो जाएगा। आप इसका स्क्रीनशॉट लेकर यहाँ पर भी आंसर लिख सकते हैं। इसके बाद हम देखते हैं यहाँ पर सेकंड क्वेश्चन आपको क्या दिया गया है। इसमें देखिए आपको योग दिया गया है ऋण एक बटे चार और गुणनफल आपको दिया गया है ऋण दो। तो हाँ, इसे भी हम हल करते हैं। तो यहाँ पर भी देखिए मैं मिटा देता हूँ, है ना। तो देखिए यहाँ पर देखिए दूसरा सवाल है हमारा। तो देखिए शून्य को योग कितना दिया गया है हमें ऋण एक बटे चार। तो यहाँ पर मैं लिख दूंगा ऋण एक बटे चार और गुणनफल हमें कितना दिया गया है, गुणनफल दिया गया है ऋण दो। तो यहाँ पर मैं लिख दूंगा ऋण दो। अब हम इसमें मान रख देंगे तो देखिए एक्स स्क्वायर का x square minus alpha plus beta का मान है ऋण एक बटे चार into x plus alpha into beta का मान कितना है ऋण दो है। आगे हम इसे सरल करेंगे तो देखिए छात्रों एक्स स्क्वायर का एक्स स्क्वायर ऋण का गुणा ऋण से कितना आ गया धन आ गया एक बटे चार एक्स, धन का गुणा ऋण से कितना आया ऋण आया दो का दो। तो यहाँ पर देखिए बहुपद का मान हमें कितना प्राप्त हो गया है एक्स स्क्वायर धन एक बटे चार एक्स ऋण दो, यही हमारा बहुपद यहाँ पर होगा। या फिर हम इसे आगे और सरल भी कर सकते हैं किस प्रकार से, देखिए यहाँ पर हम करेंगे क्या, देखिए बटे में आपको चार दिख रहा था, हम यहाँ पर लघुत्तम ले सकते हैं बटे में चार। तो देखिए यहाँ पर एक्स स्क्वायर के बटे में एक है, दो के बटे में भी यहाँ पर एक होगा। इसे हम मान के चलते हैं, आप इसे अपनी कॉपी में मत लिख लीजिएगा, ठीक है। यहाँ पर देखिए चार में एक का भाग जाएगा चार बार, चार का गुणा होगा ऊपर के एक्स वर्ग से कितना आएगा, चार एक्स का वर्ग यहाँ पर आएगा धन चार का चार में भाग जाएगा एक बार, एक का गुणा होगा ऊपर के एक्स से तो कितना आएगा यहाँ पर एक्स यहाँ पर आ जाएगा, ऋण का ऋण, चार का गुणा होगा एक से चार का भाग है ना, चार में एक का भाग जाएगा चार बार और उसका गुणा होगा ऊपर के दो से कितना आएगा यहाँ पर आठ यहाँ पर आ जाएगा, है ना, चार दूनी आठ। अब यहाँ पर देखिए इस चार से ये ग्यारह चार यहाँ पर कैंसिल हो सकता है, तो देखिए यहाँ पर कितना आंसर आएगा, एक्स का वर्ग धन एक्स ऋण माइनस आठ यहाँ पर इसका आंसर आ जाएगा और यही आपका क्या होगा, यही बहुपद यहाँ पर होगा, है ना। इस प्रकार से आप इसे आगे और भी सरल कर सकते हैं, तो ये आपका बहुपद हमें यहाँ पर प्राप्त हो जाएगा। तो इस प्रकार से आपको हल करना है। इसका आपको लिखित उत्तर कैसे प्राप्त करना है इसके बारे में भी आपको बता देता हूँ। देखिए आपको करना क्या है, गूगल पर जाना है, है ना, क्या करना है आपको गूगल पर जाना है और वहाँ पर सर्च करना है क्या, learn learn club by T dot blog spot dot com. आपको बिना स्पेस दिए सर्च करना है, वहाँ पर आपके सामने हमारी वेबसाइट आ जाएगी, वहाँ पर आप इसका लिखित में उत्तर प्राप्त कर सकते हो। चलिए अब हम देखते हैं इसका पांचवा क्वेश्चन आपको दिया गया है, लेकिन आपको समझना बहुत महत्वपूर्ण है। देखिए पांचवा क्वेश्चन आपको दिया गया है कि निम्न बहुपदों के शून्य का आपको ज्ञात करना है, है ना। यहाँ पर देखिए आपको दो बहुपद दिए गए हैं, इनके आपको शून्यक प्राप्त करना है। तो इसे हम कैसे प्राप्त करेंगे, आइए हम इसे हल करते हैं। तो देखिए पहला आपको दिया गया है, बहुत ही ईजी है। देखिए हम यहाँ पर लिखते हैं, देखिए पहला आपको दिया गया है क्या, एक्स का वर्ग ऋण एक। देखिए एक्स का वर्ग ऋण एक आपको दिया गया है, हम इसे इस प्रकार से भी बोल सकते हैं एक्स का वर्ग ऋण एक का वर्ग, है ना, यानी कि जब आप एक का वर्ग करेंगे तो एक ही आएगा। हम इसे इस प्रकार भी लिख सकते हैं। तो देखिए यहाँ पर एक फॉर्मूला बन जाता है कि, है ना, फॉर्मूला क्या बनता है, ए का वर्ग ऋण बी का वर्ग, है ना। फॉर्मूला फॉर्मूला का यदि हम एक्स को मान ले ए और एक को मान ले बी, तो क्या फॉर्मूला बनता है ए का वर्ग ऋण बी का वर्ग बराबर से होता है क्या, ए का वर्ग धन बी का वर्ग ऋण दो ए बी, यहाँ पर एक फॉर्मूला होता है। तो हम इस फॉर्मूले में यहाँ पर मान रखेंगे तो देखिए एक्स को, है ना, ए को, है ना, एक्स को माने है ए और एक को माने है हमने एक, तो देखिए यहाँ पर क्या होगा, एक्स का वर्ग ऋण एक का वर्ग बराबर क्या होगा, यहाँ पर एक्स का वर्ग धन एक का वर्ग एक होगा ऋण दो ए बी, यानी कि दो एक्स यहाँ पर होगा, है ना बच्चों। सॉरी यहाँ पर थोड़ी सी देखिए मिस्टेक हो गई है। फॉर्मूला क्या होता है, देखिए फॉर्मूला होता है ए का वर्ग ऋण बी का वर्ग बराबर से होता है, पहले कोष्टक में ए ऋण बी और दूसरे कोष्टक में होता है ए धन बी। तो वहाँ पर देखिए क्या आएगा, एक्स का वर्ग ऋण एक का वर्ग बराबर क्या आएगा, एक्स ऋण एक पहले कोष्टक में, दूसरे कोष्टक में एक्स धन एक। तो यहाँ पर देखिए छात्रों पहले जो कोष्टक है इससे हम शून्यक निकालेंगे। तो देखिए सबसे पहले हम लिखते हैं एक्स ऋण एक, है ना, एक्स ऋण एक से क्या आएगा, देखिए एक्स बराबर से यहाँ पर देखिए एक्स ऋण एक के बराबर हम क्या मानेंगे, एक्स ऋण एक के बराबर में हम मानेंगे यहाँ पर जीरो। तो देखिए एक्स ऋण एक बराबर से, है ना, यहाँ पर देखिए एक्स बराबर से ऋण एक का पक्षांतर करेंगे हम दाईं तरफ से तो क्या जाएगा धन एक, यही इसका पहला शून्य होगा। फिर हम लेते हैं दूसरे क्वेश्चन आपको दिया है एक्स धन एक के बराबर हम जीरो लेते तो देखिए यहाँ पर, यहाँ पर क्या होगा, तो एक्स बराबर से धन एक का पक्षांतर करेंगे हम दाएं तरफ तो क्या हो जाएगा, ऋण का एक यहाँ पर हो जाएगा। तो देखिए हमें यहाँ पर देखिए एक्स के दो शून्य प्राप्त हो चुके हैं, धन एक और ऋण एक। इस प्रकार से हमारा पहले क्वेश्चन का यहाँ पर आंसर हो जाएगा, है ना, धन एक और ऋण एक आपका यहाँ आंसर हो जाएगा। इस प्रकार से आपको लिखना है। अब हम देखते हैं यहाँ पर सेकंड क्वेश्चन आपको क्या दिया गया है। सेकंड क्वेश्चन आपको यहाँ पर दिया गया है कि क्या दिया गया है, पाँच एक्स का वर्ग ऋण चौदह एक्स धन आठ। अब देखिए हमें इसे अलग प्रकार से हल करना पड़ेगा। देखिए यहाँ पर हम क्या लिखते हैं, पाँच एक्स का वर्ग, देखिए यहाँ पर चौदह एक्स जो आपको लिखा है, ऋण चौदह एक्स आपको लिखा है, इसे हमें दो पदों, दो ऐसे पदों में तोड़ना है कि पाँच, पाँच एक्स का वर्ग और आठ का गुणा करने पर, है ना, पाँच एक्स का वर्ग गुणित आठ करने पर हमें कितना प्राप्त हो जाए, यहाँ पर चालीस एक्स का वर्ग प्राप्त हो जाए। और बीच वाले पद को जोड़ने या फिर घटाने पर हमें ऋण चौदह एक्स जो है वह पुनः हमें प्राप्त हो जाए। तो यहाँ पर देखिए छात्रों करेंगे क्या, हम यहाँ पर ऋण चौदह एक्स को हम ऐसे दो पदों में तोड़ेंगे, है ना। तो देखिए हम ऐसे दो पदों में तोड़ते हैं, देखिए ऋण दस एक्स ऋण चार एक्स। यहाँ पर देखिए यदि आप ऋण दस एक्स और ऋण चार एक्स का आप गुणा करेंगे तो कितना आएगा, यहाँ पर देखिए ऋण ऋण हो जाएगा धन दस चौ चालीस एक्स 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 का वर्ग। तो देखिए हम यहाँ पर गुणा करने पर देखिए चालीस एक्स का वर्ग प्राप्त हो गया, हमारी पहली शर्त पूर्ण पूर्ण हो गई। अब देखिए जोड़ने घटाने पर तो देखिए ऋण दस एक्स और ऋण चार एक्स को हम जोड़ेंगे तो कितना प्राप्त होगा हमें, ऋण चौदह एक्स हमें प्राप्त होगा। तो ये देखिए हमें ऋण चौदह एक्स भी यहाँ पर प्राप्त हो गया है। तो देखिए हमें हमारी दोनों शर्तें यहाँ पर पूर्ण हो गई है। तो हमने इसे ऋण दस एक्स और ऋण चार एक्स में यहाँ पर तोड़ लिया है और आगे हम लिख देंगे धन आठ का धन आठ। अब देखिए इन दोनों पदों में से हम क्या कॉमन ले लेंगे, पाँच कॉमन ले लेंगे। अंदर यहाँ पर बचेगा एक्स का वर्ग ऋण दस में पाँच का भाग जाएगा दो बार दो एक्स। अब देखिए इसमें से हम कॉमन ले लेते हैं ऋण चार हम यहाँ पर कॉमन ले लेते हैं, है ना। तो यहाँ पर देखिए क्या बचेगा अंदर, सॉरी देखिए हम यहाँ पर इन दोनों पदों में से हम कॉमन लेते हैं पाँच एक्स कॉमन लेते हैं। तो देखिए अंदर बचेगा यहाँ पर एक्स ऋण दो यहाँ पर बचेगा। यहाँ पर ऋण चार हम कॉमन लेते हैं तो देखिए अंदर कितना बचेगा, यहाँ पर बचेगा एक्स है ना, धन का हो जाएगा ऋण, आठ में चार का जाता है दो बार। तो देखिए हमें क्या प्राप्त हुआ, देखिए पहले कोष्टक में हमें प्राप्त हुआ है एक्स ऋण दो, है ना, और दूसरे कोष्टक में हमें प्राप्त होगा पाँच एक्स ऋण चार। तो यहाँ पर देखिए छात्रों, सबसे पहले हम निकालेंगे एक्स ऋण दो बराबर हम जीरो लेंगे। तो देखिए यहाँ पर एक्स बराबर से ऋण दो का पक्षांतर होगा दाईं तरफ तो कितना आएगा, धन का दो आएगा। फिर हम दूसरे कोष्टक लेंगे पाँच एक्स ऋण चार बराबर जीरो लेंगे तो देखिए पाँच एक्स बराबर से ऋण चार का पक्षांतर होगा दाएं तरफ, तो देखिए धन का चार यहाँ पर आ जाएगा। तो देखिए यहाँ से हम एक्स का मान निकालेंगे तो देखिए कितना आएगा, यहाँ पर चार बटे पाँच यहाँ पर आ जाएगा। तो देखिए हम यहाँ पर दो शून्य का हमें प्राप्त हो चुके हैं। पहला शून्य क्या है, एक्स बराबर से दो और दूसरा शून्य का यहाँ पर चार बटे पाँच। इस प्रकार आज के इस वीडियो में हमने आपके सभी प्रश्नों का उत्तर देख लिए। उम्मीद है आपको वीडियो हेल्पफुल लगा तो वीडियो लाइक कर दीजिएगा। इसके लिखित उत्तर आप हमारे वेबसाइट पर प्राप्त कर सकते हैं। तो मिलते हैं किसी नए वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।
डियर स्टूडेंट, स्टडी करते वक्त आपको किसी भी क्वेश्चन में डाउट आता है तो अब आपको टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि Filo ऐप लेकर आ चुका है एक ऐसा फीचर जिसके माध्यम से आप किसी भी क्वेश्चन का तुरंत सोल्यूशन पा सकते हैं। फिर चाहे वो क्वेश्चन आपके किसी भी क्लास का हो, किसी भी सब्जेक्ट का हो, आपको उसका तुरंत सोल्यूशन मिलेगा। आपको कुछ नहीं करना है, आपका क्वेश्चन यदि ऑन पेपर है तो आप उसका फ़ोटो खींचकर नेक्स्ट पर कर दीजिए, और या फिर आप उस क्वेश्चन को टाइप करके भी नेक्स्ट पर क्लिक कर सकते हैं। आप सिंपली अपना यहाँ क्वेश्चन लिखिए, जो भी है। क्वेश्चन लिखने के बाद आप ये सब ऑप्शन सिलेक्ट कर लीजिए। एक्सपर्ट्स तुरंत लाइव आकर विद इन सिक्सटी सेकेंड्स में आपका आंसर देंगे। जी सर नमस्ते, जो अपना इंटरनेट है उसका निर्माण किसने किया?
अमेरिका की एक संस्था थी वही मुझे मतलब पूरा नाम तो याद नहीं डीओडी करके थी 1969।
Thank you sir. Description में दी हुई लिंक से आप ऐप को डाउनलोड कर सकते हो और अपने सारे डाउट क्लियर कर सकते हैं। तो जाइए और डाउनलोड कीजिए।